Hello guys, welcome back to my channel code eater. Code eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Consensus Protocol का पार्ट सेकंड। तो आइए शुरू करते हैं। तो इससे पहले हम लोगों ने Consensus Protocol में पढ़ा था कि कैसे Consensus Protocol के थ्रू हम लोग अटैक को प्रिवेंट कर सकते हैं, और इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि किस तरह से Consensus Protocol से हम लोग Competing Chain Problem को सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं एक एग्जाम्पल के थ्रू। ये हमारा एक ओवरऑल नेटवर्क है जहाँ पे ये सब A B C E F एक माइनर्स हैं और इन सब के पास एग्जैक्टली सेम कॉपी है ब्लॉकचेन की। हुआ क्या कि ए और सी क्योंकि माइनर्स हैं तो वो डेफिनेटली अपने अपने एंड पे क्या करते हैं, ब्लॉक को माइन करते हैं। और एक ही टाइम पे, एक ही टाइम पे ये हुआ कि ए ने भी एक ब्लॉक माइन किया और उसी सेम टाइम पे सी ने भी क्या किया, एक पर्टिकुलर ब्लॉक को माइन कर लिया। तो अब ए के पास भी एक अपना ब्लॉकचेन है और सी के पास भी अपनी ब्लॉकचेन है। अब होगा क्या, जैसा कि हम लोगों ने distributed P to P network में देखा था, अब ए क्या करेगा, ये इंफॉर्मेशन ट्रांसफर करेगा ऑल ओवर नेटवर्क। उसी तरह से सी के पास क्योंकि अपनी एक ब्लॉक है, वो भी क्या करेगा, ये इंफॉर्मेशन ऑल ओवर नेटवर्क को ट्रांसफर करेगा। तो ए ने ये नेटवर्क में ट्रांसफर की एफ और ई को और सी ने की बी को। ऐसा क्या, ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि ए के करीब जो थे वो एफ और ई थे, तो पहले इंफॉर्मेशन एफ और ई को मिली, और सी के ज़्यादा करीब बी था तो पहले सी से जो इंफॉर्मेशन थी वो पहले बी के पास पहुंची। तो जैसे ये इंफॉर्मेशन एफ और ई को मिली और बी को मिली, तो एफ ई ने वैलिडेट किया, वेरीफाई किया ए के पास जो ब्लॉक है वो सही है कि नहीं, और बी ने भी वेरीफाई किया कि जो सी ने ब्लॉक अपने ब्लॉकचेन में ऐड किया वो सही है कि नहीं, और उसने तुरंत क्या किया, अपने अपने में ऐड के लिए जब देखा कि सब कुछ सही चल रहा है। अब जैसे ये हुआ, अब आप देखेंगे कि यहाँ पे एक कॉन्फ्लिक्ट शुरू हो गया। कॉन्फ्लिक्ट क्या है कि ये जो नेटवर्क है ए ई एफ का, इनके पास डिफरेंट सेट ऑफ ब्लॉकचेन है, और बी सी जो है, ये जो ये नेटवर्क है, इनके पास डिफरेंट सेट ऑफ ब्लॉकचेन है। अब ये है कॉन्फ्लिक्ट। अब ऐसा कॉन्फ्लिक्ट क्यों है? क्योंकि अब क्या होगा, क्योंकि भाई अब ए को ये इंफॉर्मेशन जैसे एफ और ई को मिली तो अब ये इंफॉर्मेशन वो बी को देगा, ठीक उसी तरह से बी भी ये इंफॉर्मेशन ए को देगा कि उसके पास भी एक ब्लॉक ऐड किया है उसने। तो कुछ इस तरह का सिनेरियो होगा जहां पे बी ने ए को बताया कि मैंने एक पर्पल कलर का ब्लॉक अपनी ब्लॉकचेन में ऐड किया है, और ए भी बताएगा कि मैंने एक ऑरेंज कलर का ब्लॉक अपनी ब्लॉकचेन में ऐड किया है। एफ और ई भी क्या करेंगे, सी को बताएंगे कि मैंने एक ऑरेंज कलर का ब्लॉक अपनी ब्लॉकचेन में ऐड किया है, और सी बताएगा कि मैंने एक पर्पल कलर का ब्लॉक अपनी ब्लॉकचेन में ऐड किया है। अब यहाँ पे हो गई प्रॉब्लम। तो अब इसका क्या सॉल्यूशन है? तो Consensus Protocol बहुत ही सिंपल सी चीज कहता है। वो ये कहता है कि अगर कोई दो डिफरेंट नेटवर्क में डिफरेंट डिफरेंट ब्लॉकचेन्स हैं, जैसे कि यहाँ पे एक डिफरेंट सेट ऑफ ब्लॉकचेन है, डिफरेंट सेट ऑफ, और यहाँ पे एक डिफरेंट सेट ऑफ ब्लॉकचेन है। ए ई एफ के पास सेम ब्लॉकचेन है और बी और सी के पास सेम ब्लॉकचेन है, तो इन दोनों नेटवर्क में अलग अलग ब्लॉकचेन्स हैं। तो ये प्रोटोकॉल ये कहता है कि हम उसी ब्लॉकचेन को एक्सेप्ट करेंगे जिसके पास लॉन्गेस्ट ब्लॉकचेन होगी।
तो जिस भी नेटवर्क के पास लॉन्गेस्ट ब्लॉकचेन होगी हम उसी को मानेंगे वैलिड ब्लॉकचेन, और जो दूसरी वाली होगी उसमें से जो भी ब्लॉक होगा उसको हम डिस्कार्ड कर देंगे। मतलब क्या है अभी समझ में आ जाएगा। अब हुआ क्या कि यहाँ पे ये ओवरऑल नेटवर्क में ए ई एफ है और यहाँ पे बी और सी अपना एक नेटवर्क बनाए हुए हैं। तो ये दोनों अभी ना ए पर्पल वाली ब्लॉक को ए ई एफ ना तो पर्पल वाली ब्लॉक को ऐड करेंगे अपने में, ना ही बी और सी क्या करेंगे ऑरेंज वाली ब्लॉक को अपनी ब्लॉकचेन में ऐड करेंगे। अब वो वेट करेंगे, वेट करेंगे कि कौन सबसे पहले कोई दूसरा ब्लॉक, मतलब इसके बाद कोई दूसरा ब्लॉक माइन कर पाएगा। तो जो भी नेटवर्क, जैसे बी और सी में मान ले किसी बी और सी ने अगर पहले कोई ब्लॉक माइन कर लिया तो क्योंकि इनके पास सिक्स ब्लॉक्स हो जाएंगे तो ए ई एफ को बी और सी की बात माननी पड़ेगी। और अगर ए ई एफ ने लेट से कुछ एक और ब्लॉक अपने में ऐड कर लिया तो उस पर्टिकुलर केस में क्या होगा कि इनके पास लॉन्गेस्ट चेन हो जाएगी, तो उस पर्टिकुलर केस में इनको ए ई एफ की बात माननी पड़ेगी। हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि ए ई एफ बी सी ये सब के पास सेम कंप्यूटेशन पावर है, मतलब कि माइनिंग वाले अगर आपने वीडियो में देखा हो तो जो सब सारे माइनर्स को एक कंप्यूटेशनल प्रॉब्लम सॉल्व करनी होती है। और हम ये अज्यूम कर रहे हैं कि ए ई एफ के पास और बी सी के पास सबके पास एक ही जैसी कंप्यूटेशनल पावर है। तो उस एक ही जैसी कंप्यूटेशनल पावर होने की वजह से ए ई एफ का जो नेटवर्क है वो ज़्यादा पावरफुल है as compare to B C, कि ए ई एफ के पास इस समय ज़्यादा कैपेबिलिटी है उस मैथमेटिकल प्रॉब्लम को सॉल्व करने की और ब्लॉक को ऐड करने की as compare to B C, क्योंकि बी और सी एक तरह से एक तो कम है और इनकी हैशिंग पावर ए ई एफ के कंपैरिजन में हम कह रहे हैं कि कम है, क्योंकि ए ई एफ तीन है और बी और सी सिर्फ दो हैं, और सबके पास क्योंकि एक ही कंप्यूटेशनल पावर है तो इनके पास एक तरह से तीन कंप्यूटेशनल पावर है, उनके पास दो कंप्यूटेशनल पावर है। तो होगा क्या, क्योंकि ए ई एफ ज़्यादा पावरफुल है तो वो क्या करेंगे, एक पर्टिकुलर ब्लॉक जल्दी से माइन कर पाएंगे। तो मैंने क्या एज्यूम किया कि ई ने तुरंत से एक दूसरा ब्लॉक भी माइन किया। अब क्योंकि ई ने ये ब्लॉक माइन किया तो वो तुरंत से वो इंफॉर्मेशन देगा ए एफ बी सी को, तो ये इंफॉर्मेशन जाएगी ए एफ के पास, वो भी क्या करेंगे, ये ब्लॉक को वैलिडेट करेंगे, वेरीफाई करेंगे और अपनी ब्लॉकचेन में ऐड कर लेंगे। अब देखिए यही चीज़ होने वाली है, क्योंकि अब इनके पास सिक्स एक लॉन्गेस्ट ब्लॉकचेन है, इनके पास सिक्स ही ब्लॉक की एक ब्लॉकचेन है और इनके पास सिर्फ और सिर्फ फाइव ब्लॉक की एक ब्लॉकचेन है। तो अब इन नेटवर्क में, इस नेटवर्क के कंपैरिजन में जो ब्लॉकचेन है वो छोटी है, इसलिए बी और सी को ये वाले ब्लॉक्स को डिस्कार्ड करना पड़ेगा और जो भी इस नेटवर्क में ब्लॉकचेन है उसी को क्या करना पड़ेगा, एक्सेप्ट करना पड़ेगा। तो यही है Consensus Protocol का सॉल्यूशन Competing Chain Problem के लिए। तो बड़ा ही सिंपल सा स्टेप है, इसमें कुछ भी ऐसी कॉम्प्लिकेटेड सी चीज़ नहीं है। अगर आप इसको फिर अगर नहीं समझा तो एक बार वीडियो फिर से देखिएगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या हुआ है। सिंपल से Consensus Protocol कहता है कि जो भी ओवरऑल नेटवर्क में जिसके पास ही लॉन्गेस्ट चेन होगी हम उसको ही एक्सेप्ट करेंगे, और क्योंकि ए ई एफ के पास लॉन्गेस्ट चेन थी तो बी और सी को ये लॉन्गेस्ट चेन को एक्सेप्ट करना पड़ा और जो ये ब्लॉक था उसको डिस्कार्ड करना पड़ा।
तो इन ब्लॉक्स का बेसिकली क्या होता है, ये ब्लॉक्स जो होते हैं हमारे ऑर्फन ब्लॉक्स होते हैं और इनको क्या कर दिया जाता है, नेटवर्क से ही डिस्कार्ड कर दिया जाता है और इनको एक तरह से डस्टबिन में फेंक दिया जाता है और ये हमारे किसी भी काम के नहीं रह जाते। तो जो हमारा ओवरऑल सिस्टम है फिर एट द एंड वो कुछ इस तरह से दिखाई देता है, जहाँ पे सबके पास सो जितने भी माइनर्स थे, जितनी भी नोड्स थी, सबके पास एक जैसी ब्लॉकचेन हो जाती है। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आपको ज़रूर से ध्यान रखने चाहिए वो ये है कि जब हम लोगों ने बाइजेंटाइन फॉल्ट टॉलरेंस के बारे, बाइजेंटाइन जनरल प्रॉब्लम के बारे में पढ़ा था, और हमने वहाँ पे देखा था जो बाइजेंटाइन फॉल्ट टॉलरेंस था उसमें क्या था कि हमें 66% की मेजॉरिटी चाहिए रहती थी। अगर आपने नहीं वो वीडियो देखा तो उसको ज़रूर से देखिएगा। वहाँ पे हमने देखा था कि जो जर्नल्स हैं और जो उन्होंने सॉल्यूशन दिया था, जो रिसर्च पेपर उन्होंने पढ़ा था, उसमें हमने देखा था कि वहाँ पे जो मेजॉरिटी है उसमें 66% कम से कम लोगों को वोट करना होगा, तभी जाके जो अटैकर है उसको हम लोग डिस्कार्ड करते हैं। बट Consensus Protocol एक तरह से ज़्यादा अच्छा है जो हमारे बाइजेंटाइन फॉल्ट टॉलरेंस जो उस समय का रिसर्च पेपर से, रीज़न भी ये सिर्फ और सिर्फ 51% की मेजॉरिटी को मांगता है। अगर 51% लोग कोई पर्टिकुलर चीज़ कह रहे हैं तो उसकी बात को मान लिया जाता है। दूसरी चीज़, जितने भी ट्रांजैक्शन थे ऑर्फन ब्लॉक के, जो हमने ऑर्फन ब्लॉक देखा अभी पिछले, मतलब यहाँ पे ये जो ऑर्फन ब्लॉक्स थे, जितने भी इसके जो ट्रांजैक्शन, क्योंकि भाई बी और सी ने इसको ब्लॉक को माइन किया था, जो कि एकदम ट्रू नेचर से, सॉरी सी ने इस ब्लॉक को माइन किया था, तो जो कि एकदम ट्रू नेचर में सारे ट्रांजैक्शन रख रहा था जो भी सी ने माइन किए थे। बट क्योंकि इन ब्लॉक्स को हमें डिस्कार्ड करना पड़ा, इसकी वजह से ना तो सी को कोई रिवॉर्ड्स मिलेंगे और प्लस जो ट्रांजैक्शन उस ब्लॉक में थे उसको क्या करना पड़ेगा, वो एक तरह से वेस्ट हो गया, मतलब कि वो ट्रांजैक्शन गए तो थे मगर उसको प्रोसेस नहीं किया गया। इसीलिए कहा जाता है आइडियली कि हमें सिक्स कंफर्मेशन, मतलब कि जब तक कि और जो हमने ब्लॉक अपने मतलब से कोई ट्रांजैक्शन किया, जब तक कि उसके बाद और फाइव ब्लॉक्स नहीं ऐड हो जाते, तब तक के लिए हमें वेट करना चाहिए अपने ट्रांजैक्शन को कंफर्म मानने के पहले, अदरवाइज दिक्कत हो सकती है, जिसे हम लोग डबल स्पेंडिंग प्रॉब्लम कहते हैं, जो कि हम लोग आने वाले वीडियो में देखेंगे। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, और अगर आपको इसमें कोई भी दिक्कत आई है तो उसको कमेंट ज़रूर से करिए, मैं डेफिनेटली उसको सॉल्व करूँगा। और प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।